हेलो प्रेड वेल्कम बैक मैं डिक चैनल रॉस्निकी पार्षाला तो डेली करेंट अफेक्ट की क्लास में आप सभी का स्वागत है तो सभी को पता है आज 24 अक्टूबर 24 अक्टूबर से सम्मंदित जितने भी इंपोर्टन कोशन आंसर है करेंट अपकर से सम्मंदित ठीक है तो उसको मैं लेकर आए हूँ आपके लिए जो एकसाम फिद्रिश्टे से इंपोर्टन है तो पहला कोशन हम देख लेता है भारते सैन ने विरासत महसूर के पहले संसकरन कहां किया गया है तो इसका राइट आंसर है नई दिल्ली में किया गया है सपरस्टिकरन हम देख लेता है भारते सैनDeVirasatong महस्व के किया है तिके आप रक्षा मंत्री राजनाद सीह को जो है आप पिक्षर में देख सकते हैं ठीके उन्होंने जो है प्रोजेक्ट उध्वाव का भी लॉंच किया है नेक्स्ट हम देख लेते हैं हाली में आर्वियाई की उपकारेले का उध्खाटन कहां किया गया है तो इसका राइट आंसर है इटा नगर में किया गया है आर्वियाई की उपकारेले का उध्खाटन स्वास्टिकरण तरह दिखेते हैं भाहरती विषव बैंक यानि की आरग्वाइन विष्व ने जोइ ईटानगर य rozm Data नगर का है अर्नाचल्व परदेष में त左 कि client की ये इटा नगर की में जोहें उफ कारल द्युत खाल देशी किया है इसने RBI ने भारते दिश्व बैंड ने कहां पर किया है और नाशल प्रदेश के इटानगर में किया गया है उपकारेले का स्थाफना ठीके तो RBI के डिप्टी कॉर्णर डॉक्टर माइकल देब्रत पात्रा ने उपकारेले का उत्खाटन किया है और इससे पहले जून में ना नाशल प्रदेश के इटानगर में खुला गया है और अगर आप मरेशनल में पहली बारा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगी साथ वेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि आने वाले वीडियो का नुट्सक्राइशन आपको मिलता रहे तो सुबहर रोज 6 बजे जो ह जो है अटेम्ट करने के लिए मैं चैनल को चरूर सब्सक्राइब करेंगा जो एक्जाम की द्रिष्टे से इंपोर्टेंट रहता है वैसे कोशन जो है मैं लेकर आते रहती हूं जो एक्जाम की द्रिष्टे से इंपोर्टेंट रहता है तो भारती रिजर्व बैंक की से मुख्या लेका है मुंबई महाराष्टर में इस्तित है इनके गौवर्णर जो है वर्तमान मी सक्तिकान दाश्री है और डिप्टी कौवर्णर कौन है देखो डिप्टी कौवर्णर जो है डॉक्टर M.D. पात्र और M. राजिश्वर राव ती रभी संकर और जो है स्वावी नाथन जी है ठीक है कितने है एक दो तीन चार है ठीक है डिप्टी कौवर्णर और जो है उनिस सो उन्चास में इसका राश्टी करण किया गया था भारती रिजव बैंक का नेक्स्ट हम दिख लेते हैं भारत में ओनलाइन वित्य धोगा का धड़ी से लड़ने के लिए दिखी कवाच कवच प्रोग्राम जो है किसने लॉंच किया है तो डिजिटल यानिकी कवच प्रोग्राम जो है किसने लॉंच किया है किस से लड़ने के लिए देखो भारत में जो है क्या हुआ है पिछले तीन साल से सर्वे से पता चलाया थुए ति पिछले तीन साल से जो जो है काफी प्रतिसत से जो है भार के परिवारों में दर्ज कराया गया है ठीक है और जिसमें से उन्ती यानि कि 24 प्रतिसत लोगों का जो है पैसा वापस हुआ है बागी का नहीं हुआ है तो इससे जो है लड़ने के लिए डीजी यानकी डिस्टल कवच प्रोग्राम जो है लॉंच किया गया है किसने लॉंच किया है गूगल ने लॉंच किया है वित्य धुगाधरी से बचने के लिए ठीक है तो स्पस्टिकर्ण हम देखते हैं गूगल ने भारत में ओनलाइन वित्य धुगाधरी से लड़ने के लिए डिस्टल कवच प्रोग्राम लॉंच किया ह तो Google का लक्षी क्या है? धोकादरी कतिविधियों से निपटना है ठीक है? यानि की देखो, क्या हो रहा है कि online जो यानि की cyber crime वाले जो है यानि की जो hack करते हैं ठीक है वो क्या करते हैं? debit card, credit card के थो जो है वो क्या करने हैं? पैसा जो है उन्रों चुरा ले रहे हैं ठीक है? तो बित्य दोकादरी का जो case है 49% जो है भारत से दर्च कराए गया है ठीक है जो की grammy चेतर की और सहरी चेतर की अलग-अलग है ठीक है? और उसमें से जो है 24% लोगों का ही पैसा वापस मिला है अभी बागी का नहीं मिला है तो इससे बचने के लिए जो है इससे लड़ने के लिए डिश्टल कवर्च प्रोग्राम लांच किया है गूगल ने याद रखना question पूछा जा सकता है इंपोर्टेंट है एक्साम में पूछा जाएगा ठीक है तो गूगल का डिश्टल कवर्च कारेक्रम जो है भारती इंटरनेट उप्योग करता हूं के लिए अधिक सुरक्षे डिश्टल वातवार जो है तयार करेगा तो गूगल के बारे में हम चान लेते हैं तो इसके इस थापना जो है चार सितमबर 1998 को किया गया था इसके संस्थापक कौन है देखो आप देख सकते हैं पिक्षर में लेडी पेज और सर्गी ब्रेन है ठीक है गूगल के संस्थापक है ठीक है यह दोनों आप देख सकते है और इसका मुख्याले कहाँ है California USA में है ठीक है और इसके CO कौन है सुन्दर पिचाई जी है और CFO जो है रुद वराड़ जी है नेक्स्ट हम दिख लेते हैं दूर्गा भारत सम्मान से किसे सम्मानित क्या गया है तो इसका राइट आंसर है अजय चक्रवती को सम्मानित क्या गया है दूर्गा भारत सम्मान से ठीक है हिंदुस्तानी सास्त्री गायव और संगीतकार पंडित अजोई चक्रवती को पस्चिम बंगाल के राजय पार सीवी आनंद बोस द्वारा जोई प्रतिष्टे दुर्गा भारत सम्मान से सम्मानित क्या गया है और चक्रवति को क्या गया है ठीक है के द्वारा क्या गया पश्चम बंगाल के राजय पाल सीवी आनन्द बोस जो है क्या गया है और इसके अलावा जो है केंद्य विश्विद्याले विश्व भारती को सिक्षा के छेत्र में उत्केष्ट योगदान देने के लिए तो उरका भारत सम्मान प्रदान किया गया है और बोस ने जो है गार्डन रिच सिर्फ बिल्डर्स एंड इंजिनियर्स और इसरो को भी पुरुष्कार पतान किया गया है ठीक है याद रखना ए भी जो है इंपॉर्टेंट है ठीक है एक्जाम में पुछा जा सकता है तो नेक्स हम देखेते हैं विश्वर हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है तो हिम से आप क्या समझ रहे हैं बरफीले छेत्र के जो तेंदुआ होते हैं उनका दिवस कब मनाया गया है तो इसका राइट आंसर है 23 अक्टूबर को बनाया गया है यानि कि कल बनाया गया है HIM 32 दिवास ठीक है स्पास्टी करन हम देख लेते हैं क्यों मनाया चाहता है तो 23 अक्टूबर 32 और हिमाले की अन्य वन जीवों की सुरक्ष्ण और संरक्षन के लिए हार वर्स विश्व खींद्धुद्ध रूप में मनाया जाता है यानि कि हमाले के खेत्र में जो अन्येट वन्न भी रहते हैं उनकी सुरक्षा और संleक्षम के लिए बम्हार पर रेयान कि प्रती बना चाता है मैं 13 माए Right 11 लिए सब्सक्राइक बनाए दागे 3 मश का मंधक आते चानगे दशर्ड़े कर दो 14 अक्टूबर को बने वर्ल्ट वाइड केंग दिवस बना जाते हैं और 17 अक्टूबर को गरीबी उन्मूलन के लिए अंतराश्टी दिवस बना जाते हैं 20 अक्टूबर को अंतराश्टी सेव दिवस बना जाते हैं और 20 अक्टूबर को जो है एलेक्ट्रो मैगनेटिक रेल गन को सफलता पुर्वक लॉंच करने वाला पहला देश कौन सा बना है तो इसका राइट आसर है जापान देश बना है स्वास्टिकरन हम देख लेते हैं जापान एक तर्ट अब तर्टी ये जहाज से जो है विद्यूत्य चुम्ब की रेल गन को सफलता पुर्वक लॉंच करने वाला पहला देश पनक्या है और अब तर्टी ये जहाज वे जहाज होते हैं जो विसेश रूप से खुले समुद्र में देल की खोज और निर्माण का कारे करते हैं और रेल गन जो है सबसे घातक हतियार होते हैं और ये बड़े से बड़े ऑबजेक्ट को आसानी से फायर करने में भी कैपेबल होते हैं और इलेक्रो मागनेटिक रेल गन जो है किसी ऑबजेक्ट को बहुत तीज तर्टार से दाख सकता है यानि कि किसी ऑबजेक्ट को किसी भी बस्तु को जो है वो रेल गन जो है यानि कि इलेक्रो मागनेटिक रेल गन जो है बहुत रबदार से जो है वो टाजेट कर सकता है ठीके तो तोप की जो रेंज है तोप की रेंज कितनी है 50 से 60 किलिमेटर तक की होती है लेकिन रेल गन की मारक चमता जो है कितनी है 200 किलिमेटर तक की है देखो तोप की रेंज जो है यानि की नॉर्मल तोप की रेंज जो है 50 से 60 किलिमेटर होती है तो उससे जो है दुखना है ठीके यानि की दुखना हो सकता है रेल गन की मारक चमता जो है कितनी है 200 km की है याद रखना important है question में पूछा जा सकता है question ठीके जापान के बारे में हम देख लेते हैं जापान की राजधानी क्या है टोक्यो है प्रधान मंत्री कोन है वर्तमान वी फोमियो की सीधा है और मुद्रा कैया है जापान की करणसी क्या है जापानी एन है याद रखना next हम देख लेते हैं 2024 में उप्रेक्स में एप्रेक्स के दूसरे संस्कृन की मेज पानी बारह यानि की मेज बानी जो है path on सह हैर करेगा राइट आंसर है है हैधराबाद करने ही पाला है ठीक है 2024 में तो फेडरेशन इंटरनेशनल दील जो है ऑटो मोबाईल और फॉर्मूला ई ने जो है आधिकारिक तोर पर कहा है कि 10 फरवरी 2024 को इप्रिक्स का दूसरा संस्करण हैधराबाद में आईजित किया जाएगा और फर पहली फोर्मूला ईरेज हाधराबाद स्ट्रेट सरकीट में होई थी ठीक है अनकी 2023 में पहली फोर्मूला ई-रेस हाधराबाद स्ट्रेट carboned में हुई थी ठीक है है दर जो है नेक्कित हम देखेते हैं है 일반 प्रिक्स भारत कि लिए वरेस्ट उपाधवक्ष औरमडी नियों क्या गया है तो इसका राइट आंसर है एक चिता दास गुपता को ने क्या गया है स्पस्टिकरण हम देख लेते हैं है यानिकी हच पी ने जो है भारत के लिए वरिस्ट उपाधक्ष और इसके अपटे के रूप में एपचिता दास गुपता की ने जिए पिक्षर में देख सकते हैं और इसकी बांगला देह लंका चीतर में सामिल है तो हैवलेट पेकार्ड को जो है आम तोर पर हच्पी के रूप में चाना जाता है और हच्पी जो है अमेरी की बहुराश्टी या प्रदेगी की कमपनी थी और संस्थापक कौन से बिल हैवलेट और डेबिट पेकर्ड थी इसके संस्थापक याद रखना और इसके स्थापना कप की की थी तो जुलाई उनने सो शालिस को की की थी और जो एक कमपनी है पीसी प्रिंटर और ठीडी प्रिंटिंग की छेत्र में कामद करती है ठीक है नेक्स्ट हम देख लेते हैं स्रधान जली जो की फ्लाई ओवर का उद्खाटन किस राज्य में किया गया है तो स्रधान जली फ्लाई ओवर का उद्खाटन जो की राज्य का सबसे लंबा फ्लाई ओवर है तो किस राज्य में किया गया है तो इसका राइटांसल है असं राज्य में किया गया है परस्टिकर हम देख से हैं असम के मुख्यमंत्री हुमंति बेश्व सर्मानी कुहावटी में असम के दूसरे सबसे लंबे स्वधांजली फ्लाइ ओवर का उठ्खाटन किया गया है जैसे कि आप पिक्षर में देख सकते हैं बहुत लंबा है यानि की दो दसंबलो 28 किलोमेटर लंबा है स्वधांजली फ्लाइ ओवर ठीके जो की राजे का दूसरा सबसे लंबा फ्लाइ ओवर है और इसका जो बनाने का बजट कितना है 316 करोर रुपए के बजट से इसको निर्मान किया गया है ठीके और कितने दिन में पूरा किया गया है साथ दिनों में पूरा किया गया है याद रखना ठीके इक कोश्चन पूछा जा सकता है ठीके इंपोर्टेंट है चारे कोश्चन जो है मैं सलेक्टेड और इंपोर्टेंट लिखे आती हूँcket अधि करन टाशे सम्मंधी ठीके जो की इकक्साम की ग्रीश्टिश्टेंसे इपॉर्टेंट रहता है और कारिन टावर के बाद जो है दिली जो है प्रिविज ये प्रिविज च्लास के जो करें तो चैनल को जड़ो सब्सक्राइब करें तो असम के बारे में हम देख लेते हैं तो राल्थानी क्या है असम की दिस्पूर है मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में हिमंत पिश्वा सर्मा जी है और राजेपाल कौन है बुलाद चंद कटारिय जी हो विधान सभा की सीटे कितन यह 126 है नेक्स्ट हम देख लेते हैं इवेंट अप्लीटी ओ कि शॉर्ष्ट प्रेयटन गाउं 2023 कि से जो है धोडू गाउं को सम्मानित किया गया है यह किस राज्य से किस राज्य में है तो इसका राइट आंसर है गुजरात राज्य में है स्पस्टिकरन हम देख लेते है विशु प्रेयटन संगठन यानि की QNWTO इसका फुलफर्म है United Nations World Tourism Organization जो है घोसी सिर्थ चववन प्रेयटन गाउं की सूची में यानि की चववन गाउं की प्रेयटन गाउं की सूची में जो है दोडो गाउं को भी सर्ववस्रेश्प प्रेयटन गाउं की जो रूप में है चुना गया है ठीकि और कान पर है धोडो गाउं ये जो है गुचरात में है ठीके धोडो गाउं के सासा जो है दुनिया भरकी कही अन्ने गाउं के जो मानेता प्राप्त आगी जिली में जो है बेरन कास है और जापान में पी इए ऑर स्पेन में से कैंट पीछा अर मिस्ठ में जो है दृ स्वर में यह यहीं को है यहाद्राज्टे अरगभेक और पॉर्तजाल में जो है एरिसीरा और कोलंबिया में फेलांडिया सामिक है तो इन गाउं को जो है कौन सा सम्मान दिया क्या है विश्वप प्रयातन शंगठन द्वारो जो है गोशित क्या गया है सर्ष रेट प्रियाटन गाव ठीक है याद रखना तो विश्व प्रियाटन संगठन यांकी United Nations World Tourism Organization जो है मद्जित Spain में स्थेट जो है सेंउक्तर राष्ट की एक संस्ता है और ये जो है विश्व में प्रियाटन समंधी देखरेक करती है याद रखना इसका जो है लोगो आप देख सकते हैं तो अब जो है रिवाइस का टाइम आगे है अब जो है पिछले क्लास की करेंट अफ़े की कोशन आंसर जो है हम रिवाइस करेंगे ठीक है जो की important है आपकी exam की दृष्टे से exam में जो है कोशन पूछे चाहेंगे ठीक है तुरिवाइस हम कर लेते हैं अगर आपको कोशन का आंसर पता हो तो आप जो है कमेंट के के बताते चाहिए का तो गजनियान की क्रू मॉडियूल को किस ने सफलता पुर्वक लॉंच किया है तो इसका राइटांसर है इस रो नहीं लॉंच किया है भारत सरकार ने किस वर्ष तक भारत सेमिकंड़क्टर रिसोर्स सेंटर स्थापित करने का लक्ष रखा है तो इसका राइटांसर है दोजार जोबिस तक यानि कि नेक्स्ट इयर तक तो ओद्यदिक प्रदूशन विरोधी अभियान किस राजी या किंद्रसासित प्रदेश ने सुरू किया है तो इसका राइटांसर है दिल्ली ने सुरू किया है एंथुरियम महाच्व किस राजे में सुरू हुआ है तो इसका राइट आंसर है मिजोरम में सुरू हुआ है उत्तर प्रदिश का पहला मिजन सक्ति के फे कहां स्थापित क्या गया है तो इसका राइट आंसर है गोंडा में स्थापित क्या गया है भारत का दूसरा वेलोडरम कहां बनाया जाएगा तो भारत का दूसरा वेलोड्रम जो है आपे मनाया जाएगा वो पाल में मनाया जाएगा सहकारी बैंक की चमा लेंग्ड रेंड रोजना किस राजय में सुरू की गई है तो इसका राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश राजय में सुरू की गई है खोल्ड ब्लेड लव उपन्यास की लेखक कौन है तो इसका राइट आंसर है गिरिस दथ सुकल जी है नितिन गटकरी ने देश का सबसे उचा रास्तिय धवज जो की 418 फीट का है किस बॉर्डर पर फ़राया है तो इसका राइट आंसर है अटारी वाघव बॉर्डर पर फ़राया गया है ठीक है भारतिय धवज किस देश के 41 राजनीकियों को भारत छोड़ना पड़ा है तो इसका राइट आंसर है कैनेडा के च्ञारिस राजनिकों को भारत छोरना पड़ा है तो अब कारी है लिवसंग जी के की तो लिवसंग जी के हम देखें गे विश्व के सबसे बड़े बड़े जो इमारत हैं और सागर है इस सबके बारे में जो exam की दृष्टे से important है तो विश्व का सबसे बड़ा महादीफ कौन सा है? Asia महादीफ है जो की विश्व के छेत्रफल का 30% हित्ता है और विश्व का सबसे छोटा महादीफ कौन सा है? और विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन से है प्रसांत महासागर है और विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन से है आरकार्टिक महासागर है विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन से है प्रसांत महासागर है जिसकी गहराई कितनी है 11,034 मिटर है याद रखना कुशन पूछा जाता है तो विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है दक्षेनी चीन सागर है यानि कि दक्षेनी चीन सागर जो है प्रसांत महा सागर का ही भाग है जो सिंगापूर से लेकर ताइवान के खाड़ी तक जो है प्रसांत महा सागर का ही भाग है याद रखना यानि कि दक्षेनी चीन सागर के नाम से भी जाना जाता है अगर कूशन में जो है option में ये भी आए या प्रसांत महासागर न आए दक्षर चीन सागर आए तो आपको क्या करना है तो प्रसांत महासागर ही जो है सबसे बड़ा है विश्व का ठीक है याद रखना विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है तो विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौनसी है नील नदी है बार बार कोशन पूछा जाता है बहुत बार कोशन पूछा गया है और एक एकसाम में ठीक है जिसकी लंबाई है 6650 km ठीक है विस्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी और विस्व की सबसे बड़ी अब वहाँ छेतर वाली नदी कौनसी है अमेजन इससे कोशन पूछे जाएंगे अगर आपको डेली करणट करके पीडिया नौस चाहिए तो आप टेलिग्राम ब्रूप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है तो नेक्स हम देख जिते हैं विश्व की सबसे बड़ी साहाइक नदी कौन है मेडिरा है जो की एमेसन की साहाइक नदी है तो विश्व की सबसे वैस्ट व्यापारिक नदी है राइम नदी है सबसे वैस्ट व्यापारिक नदी एक कुशन भी जो है बहुत बार पूछा गया है विश्व का सबसे बड़ा नदी विव कौन सा है माजूली है जो की ब्रह्म पुत्रे नदी परस्ती थे और विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है तो विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है रूस है याद रखना important question मैंने ख़राया तिके आज का वीडियो कैसा लगा comment करें जरूर बताएं अगर अभी तक आपने यह चलों को subscribe नहीं किया आपके लिए थोड़ा सा भी आपके लिए इन्फर्मिटिव लगा होगा आपको नौलिज में थोड़ा सा भी गेन हुआ होगा बड़ा इतरी होई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही like बटन को जरूर प्रेस कीजिए ताक कि तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में इंपोर्टेंट आज की साथ